हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। बच्चों, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कहानी topi shukla, और यह कहानी कक्षा 10 के हिंदी पाठ्यपुस्तक संचयन भाग 2 से लिया गया है। इस कहानी के लेखक हैं राही मासूम रजा। बच्चों, लेखक इस कहानी के माध्यम से बचपन की बात करते हैं। बचपन में बच्चे को जहाँ प्यार और अपनापन मिलता है, बच्चा वहीं रहना चाहता है। और इस कहानी के दो मुख्य पात्र हैं, एक है टोपी और दूसरा उसका पहला मित्र इफ़न, जिसे टोपी हमेशा इफ़न कहकर के बुलाता था। इफ़न को यह बात अच्छी नहीं लगती, वह बार-बार अपने नाम को सुधारता, लेकिन टोपी उसे इफ़न ही कहता। फिर भी वह इफ़न कहने पर भी बोलता जरूर था। यह उसकी बड़ाई थी, यानी बड़प्पन थी कि वह कभी भी टोपी से नाराज नहीं होता था। तो बच्चों, इस प्रस्तुत पाठ में लेखक टोपी की कहानी हम सबको सुनाना चाहते हैं। इसीलिए लेखक कहते हैं कि वह इफ़न की कहानी पूरी नहीं सुनाएंगे, बल्कि केवल उतनी ही सुनाएंगे जितनी टोपी की कहानी के लिए ज़रूरी लग रही है। इफ़न टोपी की कहानी का एक हिस्सा है, जिसके बिना शायद टोपी की कहानी अधूरी है। ये दोनों लेखक की कहानी के दो चरित्र हैं। एक का नाम बलभद्र नारायण शुक्ला है, जिसे प्यार से टोपी कहते हैं, और दूसरे का नाम है सैयद जरगाम मुर्तुजा, जिसे घर वाले प्यार से इफ़न कहते हैं। अब लेखक कह रहे हैं कि इफ़न की दादी पूरब की रहने वाली थी। 9 या 10 साल की उम्र में उनकी शादी हुई थी। पहले बच्चों छोटी उम्र में ही शादियां हो जाया करती थी और वह लखनऊ आ गई, परंतु जब तक जिंदा रही वह पूरब की ही भाषा बोलती रही। लखनऊ की उर्दू तो उनके लिए ससुराल की भाषा थी। उन्होंने तो मायके की भाषा को ही गले लगा रखा था, क्योंकि उनकी इस भाषा के सिवा उनके आसपास कोई ऐसा नहीं था जो उनके दिल की बात समझ पाता। आगे लेखक उसकी दादी के मन की बात बताते हुए कहते हैं कि जब उनके बेटे के शादी के दिन आए तो गाने बजाने के उनका दिल तड़पने लगा, परंतु उनके जो पति थे वह मौलवी थे, इसीलिए घर पर गाना बजाना नहीं हो पाया। बेचारी का दिल उदास हो गया। लेकिन इफ़न के जन्म के छठे दिन के स्नान पूजन उत्सव पर उन्होंने जी भर कर उत्सव मना लिया था। लेखक कहते हैं कि इफ़न की दादी किसी इस्लामी आचार्य की बेटी नहीं थी, यानी वह किसी मौलवी की बेटी नहीं थी, बल्कि एक जमींदार की बेटी थी। दूध घी खाती हुई बड़ी हुई थी, परंतु लखनऊ आकर वह उस दही के लिए तरस गई थी।
जब भी वह अपने मायके जाती तो जितना उनका मन होता जी भर कर खा लेती, क्योंकि लखनऊ वापस आते ही उन्हें फिर मौलवियन बन जाना पड़ता। इफ़न को अपनी दादी से बहुत प्यार था। प्यार तो उसे अपने अब्बू, अम्मी, बड़ी बहन और छोटी बहन नुजहत से भी था, परंतु दादी से वह सबसे ज़्यादा प्यार किया करता था। अम्मी तो कभी कभार इफ़न को डांट देती थी और कभी कभार तो मार भी दिया करती थी। बड़ी बहन भी अम्मी की ही तरह थी, कभी कभी डांटती और मारती थी। अब्बू भी कभी कभार घर को न्यायालय समझकर अपना फैसला सुनाने लगते थे। नुजहत को जब भी मौका मिलता वह इफ़न की कॉपियों पर तस्वीर बनाने लगती थी। बस एक दादी ही थी जिन्होंने कभी भी किसी बात पर उसका दिल नहीं दुखाया था। वह रात को भी उसे बहराम डाकू, अनार परी, बारह बुर्ज, अमीर हमजा, गुल बकावली, हातिम ताई, पंचफुल्ला रानी की कहानियाँ सुनाया करती थी। इफ़न की दादी की बोली टोपी के दिल में उतर गई थी। उसे भी इफ़न की दादी की बोली बहुत अच्छी लगती थी। इफ़न की दादी टोपी को अपनी माँ की पार्टी की दिखाई देती थी। कहने का अर्थ है टोपी की माँ और इफ़न की दादी की बोली एक जैसी थी। टोपी को अपनी दादी बिल्कुल पसंद नहीं थी। उसे तो अपनी दादी से नफरत थी। वह पता नहीं कैसी भाषा बोलती थी। टोपी को अपनी दादी का भाषा और इफ़न के अब्बू की भाषा एक जैसी लगती थी। अब लेखक कहते हैं कि टोपी जब भी इफ़न के घर जाता था तो उसकी दादी के ही पास बैठने की कोशिश करता था। टोपी को इफ़न की दादी का हर एक शब्द शक्कर की तरह मीठा लगता था। पके आम के रस को सुखाकर बनाई गई मोटी परत की तरह मज़ेदार लगता था। तिल के बने व्यंजनों की तरह अच्छा लगता था। लेखक कहते हैं, इफ़न की दादी टोपी से हमेशा एक ही सवाल पूछकर बात को आगे बढ़ाती थी, उसकी अम्मा क्या कर रही है? अब पहले पहले तो टोपी को समझ नहीं आया कि अम्मा क्या होता है, परंतु बाद बाद में उसे समझ में आ गया कि माता जी को ही अम्मा कहा जाता है। जब टोपी ने अम्मा शब्द सुना तो उसे यह शब्द बहुत अच्छा लगा। जिस तरह गुड़ की डाली को मुंह में रखकर उसके स्वाद का आनंद लिया जाता है, उसी तरह वह इस शब्द को बार बार बोलता रहा। अम्मा, अब्बू, बाजी, ये शब्द उसे बहुत पसंद आए।
एक दिन टोपी को बैगन का भुर्ता ज़्यादा अच्छा लगा। राम दुलारी, जो टोपी की माँ थी, वो खाना परोस रही थी। टोपी ने कह दिया कि अम्मी जरा बैंगन का भुर्ता। अम्मी? यह सब सुनते ही मेज पर बैठे सभी लोग चौंक गए। उनके हाथ खाना खाते खाते रुक गए। वे सभी लोग टोपी के चेहरे की ओर देखने लगे। टोपी की दादी सुभद्रा देवी तो उसी वक्त खाने की मेज से उठ गई थी और टोपी की माँ राम दुलारी ने टोपी को फिर बहुत मारा। एक ही बात बार बार पूछ रही थी कि क्या वो इफ़न के घर जाएगा? इसके उत्तर में हर बार टोपी हाँ कहता। मुन्नी बाबू और भैरव जो टोपी के भाई थे, वे टोपी की पिटाई का तमाशा देखते रहे। आगे लेखक कहते हैं कि जब टोपी की पिटाई हो रही थी, उसी समय मुन्नी बाबू और एक बात जोड़कर बोले कि एक दिन उन्होंने उसे रहीम कबाबजी के दुकान पर कबाब खाते देखा था। अब सच्ची बात तो यह थी कि टोपी ने मुन्नी बाबू को कबाब खाते देखा था और मुन्नी बाबू ने उसे एक ही कन्नी रिश्वत के तौर पर भी दी थी, ताकि टोपी घर पर उनकी शिकायत ना कर दे। उस दिन तो टोपी की इतनी पिटाई हो गई थी कि उसका सारा शरीर दर्द कर रहा था। दूसरे दिन जब टोपी स्कूल गया और स्कूल में इफ़न से मिला तो उसने उससे पिछले दिन की सारी बातें बता दी। दोनों भूगोल शास्त्र की कक्षा को छोड़कर बाहर निकल आए। पंचम की दुकान से इफ़न ने केले खरीदे, क्योंकि बात यह थी कि टोपी फल के अलावा बाहर की किसी भी चीज़ को हाथ नहीं लगाता था। टोपी बहुत ही भोलेपन से इफ़न से कहता है कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि वे लोग दादी बदल लें, उसकी दादी इफ़न के घर और इफ़न की दादी उसके घर आ जाए। टोपी कहता है कि उसकी दादी की बोली तो इफ़न के परिवार की बोली की तरह ही है। टोपी की इस बात का जवाब देते हुए इफ़न कहता है कि टोपी की यह इच्छा पूरी नहीं हो सकती, क्योंकि इफ़न की दादी उसके अब्बू की माँ भी तो है। जब टोपी और इफ़न बात कर रहे थे, उसी समय इफ़न का नौकर आया और खबर दी कि इफ़न की दादी का देहांत हो गया है। शाम को जब वह इफ़न के घर गया तो वहाँ शांति थी। घर लोगों से भरा हुआ था, परंतु एक दादी के ना होने से टोपी के लिए पूरा घर खाली हो चुका था, जबकि टोपी को तो दादी का नाम भी मालूम नहीं था, परंतु उसका इफ़न की दादी से बहुत गहरा संबंध बन गया था।
दोनों अपने घरों में अजनबी और भरे घर में अकेले थे, क्योंकि दोनों को ही उनके घर में कोई समझने वाला नहीं था। दोनों ने एक दूसरे का अकेलापन दूर कर दिया था। टोपी इफ़न को सहानुभूति देते हुए कहता कि इफ़न दादी की जगह उसकी दादी मर गई होती तो ठीक होता। अब लेखक कहते हैं कि टोपी ने 10 अक्टूबर सन 45 को कसम खाई कि अब वह किसी भी ऐसे लड़के से कभी भी दोस्ती नहीं करेगा जिसके पिता कोई ऐसी नौकरी करते हों जिसमें बदली होती रहती हो। बदली कहने का अर्थ है बच्चों ट्रांसफ़र। तो इफ़न के पापा का ट्रांसफ़र हो गया था, इसीलिए टोपी ने ऐसी कसम खाई। 10 अक्टूबर सन 45 का टोपी के जीवन के इतिहास में बहुत अधिक महत्व है। क्यों है यह महत्व? क्योंकि इस तारीख को इफ़न के पिता का बदली मुरादाबाद हो गया और वे सभी चले गए थे। अब आगे देखिए, टोपी दादी के मरने के बाद तो अकेला महसूस कर ही रहा था और अब इफ़न के चले जाने पर वह और भी अकेला हो गया था, क्योंकि दूसरे कलेक्टर ठाकुर हरिनाम सिंह के तीन लड़कों में से कोई उसका दोस्त नहीं बन सका था। डब्बू बहुत छोटा था, बीलू बहुत बड़ा था, गुड्डू था तो बराबर का, परंतु केवल अंग्रेजी बोलता था। अब ना तो इफ़न था और ना ही इफ़न की दादी जो उसे समझ सके। घर में ले देकर एक बूढ़ी नौकरानी सीता थी जो उसका दुख दर्द समझती थी, तो वह अब सीता के साथ ही समय गुजारने लगा। तो बच्चों, कहानी के इस पार्ट में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपसे कहानी के अगले भाग में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।